हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल major Target पर। तो फ्रेंड, आज हम लोग क्लास 10 के संस्कृत का एक Question Bank को हल करेंगे। और दोस्तों ये क्लास 10 के संस्कृत का पहला पार्ट है। इस पार्ट में हम लोग 30 मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को सम्मिलित किए हैं। ये सभी प्रश्न आपका एनसीईआरटी के न्यू पैटर्न पर आधारित है। और दोस्तों इस वीडियो में 2011 से 2022 तक पूछे गए सभी प्रश्नों को सम्मिलित किए हैं। ये पहला पार्ट है। तो फ्रेंड, अगर आप भी इस बार मैट्रिक के बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो इस क्लास को शुरू से लेकर आखिरी तक ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आज की क्लास में हम लोग ऐसे ऐसे इंपॉर्टेंट महत्वपूर्ण है 30 काफ़ी महत्वपूर्ण वस्तुनिष्ठ प्रश्नों को बताएंगे जो बोर्ड एग्जाम में 100% लड़ेगा। और दोस्तों हम ये भी बताएंगे कि, कि कौन क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और कितना बार पूछा जा चुका है। और ये भी बताएंगे कि पिछला साल यानी कि 2022 में कौन कौन सा कौन कौन सा क्वेश्चन पूछा गया था। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी अभी तक हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से मेरा व्हाट्सएप नंबर को नोट कर लीजिए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine. Simple इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोलिए कि सर है मैं व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए तो आपको जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा, क्योंकि व्हाट्सएप ग्रुप में आपको सब कुछ टोटली जो है ना फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ठीक है। और टेस्ट का लिंक मिलेगा, पीडीएफ का लिंक मिलेगा, यहाँ पे सब कुछ आपको लेटेस्ट मिलेगा। तो व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना अति ज़रूरी है, अति आवश्यक है। तो चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न के साथ वीडियो को प्रारंभ किया जा रहा है। तो जल्दी से आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। देखते हैं यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि महान से भी महान क्या है। ये प्रश्न देख रहे हैं 2018 के सेकंड सेटिंग में और 2019 के सेकंड सेटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है आत्मा, और ऑप्शन बी है देवता या ऋषि, और ऑप्शन डी है दानव। तो फ्रेंड आपको बार बार ये प्रश्न आपको बता चुके हैं, महान से भी महान क्या होते हैं, आत्मा होते हैं, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या है। ये प्रश्न जो है ना 2021 के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था। इस प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे आपको बताना है कि छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ ईश्वर या फिर शरीर, और ऑप्शन सी है मान आत्मा या फिर मन। तो फ्रेंड छोटे से भी छोटा और बड़े से भी बड़ा क्या होता है, आत्मा होता है। इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीसरा नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए अत्यंत ही महत्वपूर्ण है। क्या कह रहा है कि नदियां समुद्र में कैसे मिलती है, ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार इक्कीस के सेकंड सेटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ नाम छोड़कर या फिर रूप छोड़कर या फिर नाम और रूप के साथ या फिर नाम और रूप को छोड़कर। तो फ्रेंड है नदियां समुद्र में कैसे मिलती है, नाम और रूप को छोड़कर मिलती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि किसकी विजय नहीं होती है, ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार अठारह के सेकंड सीटिंग और दो हज़ार इक्कीस के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था, इस बार पूछे ही जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि किसकी विजय नहीं होती। ऑप्शन ए में आपका दिया सत्य की या फिर असत्य की, और ऑप्शन सी धर्म की या फिर सत्य और असत्य दोनों की। तो फ्रेंड आपको पता होना चाहिए असत्य की जो है ना कभी भी विजय नहीं होती है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों एक प्रश्न ये पूछे आते हैं कि किसकी विजय होती है, तो हमेशा सत्य की विजय होती है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न क्या कराएगी, देखिएगा ध्यानपूर्वक कि सत्य में जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है। ये भी प्रश्न प्रश्न जो है ना दो हज़ार बीस के फर्स्ट सीटिंग और दो हज़ार इक्कीस के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सत्य में जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है ईशावास्य उपनिषद या फिर बृहदारण्यक के उपनिषद या फिर मुंडक उपनिषद, और ऑप्शन डी है कठोप उपनिषद। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं ये जो सत्य में जयते हैं ना ये ईशावास्य उपनिषद का मूल मंत्र है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। प्रश्न एक रहा है कि हिरण्मय पात्र दृष्टि यह मंत्र किस उपनिषद से उद्धत है, काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ ईशावास्य उपनिषद या फिर मुंडक उपनिषद या फिर कठोप उपनिषद, और ऑप्शन डी है श्वेताश्वतर उपनिषद। तो फ्रेंड है जो हिरण्मय पात्र है ना ये कि मतलब ईशावास्य उपनिषद से मतलब क्या है उद्दित है। और ये इससे पहले वाला जो प्रश्न है दोस्तों इसको यहाँ पे थोड़ा देख लीजिएगा, सत्य में जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है, तो ये जो ना दोस्तों मुंडक उपनिषद का मूल मंत्र है, ठीक है। प्रश्न थोड़ा मिस्टेक हो चुका है, यहाँ पे आप सही कर लीजिएगा। सत्य में जयते किस उपनिषद का मूल मंत्र है, तो मुंडक उपनिषद का मूल मंत्र है। और हिरण्मय पात्र जो है ना ये किस उपनिषद से लिया गया है, तो ये जो है ना दोस्तों ईशावास्य उपनिषद से लिया गया, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि मंगलम पाठ में कुल कितने मंत्र है। यहाँ पे आपको बताना है कि मंगलम पाठ में कुल कितने मंत्र है। ऑप्शन ए में आपका दिया पांच या फिर तीन, और ऑप्शन सी है चार या फिर छह। तो फ्रेंड मंगलम पाठ में जो है ना कुल पांच मंत्र संकलित है, इसे आपको याद होना चाहिए। और दोस्तों ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार बीस के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए रामबाण साबित हो सकता है। प्रश्न एक रहा है कि सत्य का मुंह किस पात्र से ढका हुआ है। ये प्रश्न बोर्ड एग्जाम में पूछे ही जाएंगे। देख रहे हैं ये प्रश्न जो है ना 2018 के फर्स्ट सिटिंग और 2020 के फर्स्ट सिटिंग में पूछा गया था। तो फ्रेंड है सत्य का जो मुंह है ना किस पात्र से ढका हुआ है। ऑप्शन ए में आपका दिया हिरणमय पात्र से, या फिर रजनमय पात्र से, या फिर मृण्मय पात्र से, या फिर ताम्रमय पात्र से। तो फ्रेंड ये जो सत्य का मुंह है ना हिरणमय पात्र से ढका हुआ है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि आलस कथा पाठ के रचयिता कौन है। देख रहे हैं ये प्रश्न जो है ना कंटिन्यू पूछा गया है, 18 का सेकंड सिटिंग में, फिर 20 में पूछा गया है, 20 का फर्स्ट सिटिंग सेकंड सिटिंग दोनों में पूछा गया है और 22 का सेकंड सिटिंग में पूछा गया है। इस बार जो है ना ये प्रश्न 100% पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आपको बताना है जो सत्य जो आलस कथा है ना दोस्तों ये पाठ के रचयिता कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका विद्यापति या फिर महात्मा विदुर या फिर कृष्ण और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो फ्रेंड है आलस कथा पाठ के रचयिता कौन है वही आपको बताना है, ठीक है। तो आलस कथा पाठ के जो रचयिता है ना दोस्तों कौन है, विद्यापति, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 10 नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि मैथिली भाषा के कवि कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया राजशेखर या फिर विद्यापति और ऑप्शन सी है दामोदर गुप्त या फिर कालिदास। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं ये मैथिली भाषा के कवि कौन है, विद्यापति है, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो ना 2021 के एग्जाम में पूछा गया था और इस बार भी पूछे जा सकते हैं। एक एक क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे जो है ना दोस्तों आप लोग लाइव चैट में या फिर कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा, इससे हमको ये पता चलेगा कि आपका तैयारी काफी अच्छी तरीके से चल रही है। जो भी विद्यार्थी अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि वास्तविक आलसियों की संख्या कितनी थी। देख रहे हैं ये भी प्रश्न जो है ना 2018 के सेकंड सिटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया 5 या फिर 6 या फिर 4 और ऑप्शन डी है 3। तो फ्रेंड है वास्तविक आलसियों की जो संख्या है ना दोस्तों कितने वास्तविक आलसी है तो 4 है। ये प्रश्न आप, हम आपको जो है ना बार बार बता चुके हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 12 नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि सबसे बड़ा शत्रु कौन है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया क्षमा या फिर आलस्य या फिर क्रोध और ऑप्शन डी है लोभ। तो फ्रेंड सबसे बड़ा शत्रु जो है ना क्या है दोस्तों आलस्य है, ठीक है, आलसी। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे आपको जो है ना एक एक क्वेश्चन से लाइव प्रूफ के साथ बता रहे हैं कि कौन क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है और कब कब पूछा जा चुका है, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये भी प्रश्न है।
काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्या कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं। देख रहे हैं ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार उन्नीस के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दिया भारतीय संस्कार को, या फिर न्याय योग को, या फिर आत्मतत्व को, या फिर सांख्य को। तो फ्रेंड है जो याज्ञवल्क्य अपनी पत्नी मैत्रेयी को मतलब मैत्रेयी को किसकी शिक्षा देते हैं, तो आत्मतत्व की शिक्षा देते हैं दोस्तों, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे चौदह नंबर प्रश्न को देखिएगा, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि विजय भट्टारिका किसकी पत्नी थी। ये भी प्रश्न जो है दो हज़ार उन्नीस के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चंद्र द्वितीय की, या फिर चंद्रगुप्त की, या फिर चंद्रशेखर चंद्रकिशोर की, या फिर चंद्रशेखर की। तो फ्रेंड है ये जो विजय भट्टारिका है ना, ये चंद्र द्वितीय की पत्नी है, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पंद्रह नंबर प्रश्न, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराया कि यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित क्षमा राव द्वारा रचित सत्याग्रह गीता किसके दर्शन के द्वारा प्रभावित है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि पंडित क्षमा के द्वारा जो रचिता गया सत्याग्रह गीता है ना, ये किस दर्शन के द्वारा प्रभावित है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको जो महात्मा गांधी के द्वारा, या फिर जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, या फिर रानी लक्ष्मीबाई के द्वारा, या फिर इंदिरा गांधी के द्वारा। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बता देते हैं जो पंडित क्षमाराव द्वारा रचिता सत्याग्रह गीता है ना, ये महात्मा गांधी के द्वारा प्रभावित है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है दोस्तों दो हज़ार उन्नीस के सेकेंड सेटिंग में पूछा गया था, काफी महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा दोस्तों, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या करा है कि यहाँ पे आपको बता, बताना है कि गंगा देवी का समय क्या है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ चौदहवीं सदी, या फिर आठवीं सदी, या फिर नौवीं सदी, और ऑप्शन डी है बारहवीं सदी। तो फ्रेंड यहाँ पे आपको बता देते हैं गंगा देवी का जो समय है ना दोस्तों क्या है, आठवीं सदी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। देख रहे हैं ये भी प्रश्न जो है ना दो हज़ार अठारह के फर्स्ट सीटिंग में पूछा जा चुका है। देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों। प्रश्न एक रहा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको दे मैत्री है, या फिर सुलभा, और ऑप्शन सी है देवकुमारी का, या फिर रामभद्रम्बा। तो फ्रेंड है याज्ञवल्क्य की पत्नी कौन थी वही आपको बताना है, ठीक है। तो मैत्रेयी थी, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों मैत्रेयी का वर्णन किस उपनिषद में किया गया है, तो बृहदारण्यक के उपनिषद में किया गया है, साथ में इसे भी आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है। देख रहे हैं ये भी प्रश्न जो है ना लगातार तीन बार पूछा जा चुका है दोस्तों। तो यहाँ पे आपको बताना है कि सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको याज्ञवल्क्य ने, या फिर बाघ भट्ट ने या फिर जनक ने या फिर दंडी ने। तो फ्रेंड सर्व शुक्ला सरस्वती किसने कहा है? तो दंडी ने कहा, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे उन्नीस नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि किसके गीत देवता भी गाते हैं। ये भी प्रश्न जो है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो यहाँ पे देखिएगा दोस्तों ऑप्शन ए में आपको भारतवर्ष के या फिर स्वीडन के या फिर बांग्लादेश के और ऑप्शन डी है पाकिस्तान के। दो तो फ्रेंड है अपना देश भारत के जो है ना मतलब यहाँ पे किस दे किस किसके गीत देवता भी गाते हैं तो भारतवर्ष के मतलब गीत जो है ना देवता भी गाते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। देखते हैं यहाँ पे बाईस, यहाँ पे देखिएगा दोस्तों बीस नंबर प्रश्न जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए भी प्रश्न जो है ना बहुत ही महत्वपूर्ण है। क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि भारत की शोभा से कौन प्रश्न होते हैं, यानी कि खुश होते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको ईश्वर या फिर दैत्य या फिर आलसी और ऑप्शन डी है आ, क्रोधी। तो फ्रेंड भारत की शोभा से कौन प्रश्न होते हैं तो इस बार प्रश्न होते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है दो हज़ार बीस के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो फ्रेंड प्रश्न ये कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं। काफी महत्वपूर्ण है, दो हज़ार उन्नीस के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको भारत के या फिर यूनान के या फिर नेपाल के या फिर भूटान के। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं अपना देश भारत के जो है ना मतलब भारत के देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न को देखिएगा जो कि काफी महत्वपूर्ण है। क्या करा है कि किसकी महिमा सर्वत्र गाई जाती है, सर्वत्र मतलब हर जगह, तो किसकी महिमा हर जगह गाई जाती है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको श्रीलंका की या फिर भूटान की या फिर भारत की या फिर बांग्लादेश की। तो फ्रेंड भारत की महिमा जो है ना सर्वत्र गाई जाती है, यानी कि हर जगह गाई जाती है। यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये भी प्रश्न जो है दो हज़ार बीस के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईसवें प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि भारत महिमा पाठ के द्वितीय श्लोक किस पुराण से संकलित है। काफी महत्वपूर्ण है, यहाँ पे लगातार जो है ना दो बार पूछा जा चुका है। तो यहाँ पे आपको बता देते हैं दोस्तों भारत महिमा पाठ के द्वितीय श्लोक किस पुराण से लिया गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपको विष्णु पुराण से या फिर भगवत पुराण से या फिर पद्य पुराण से या फिर वायुयान पुराण से। तो फ्रेंड आपको बता देते भारत महिमा जो पाठ है ना ये भगवत पुराण से लिया गया है दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफी बार पूछा जा चुका है। क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था। इस बार ये प्रश्न जो हंड्रेड।
प्रश्न पूछे जाएंगे। ये प्रश्न जो है 2018 के सेकंड सीटिंग में, 2019 के सेकंड सीटिंग में, 2021 के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। तो प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका छात्र या फिर ब्रह्मचारी या फिर धनुधारी या फिर अंतेवासी। तो फ्रेंड प्राचीन काल में शिष्य को क्या कहा जाता था? तो ब्रह्मचारी कहा जाता था, इसे आपको याद होना चाहिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न क्या करा है कि यहाँ पे आपको बताना है कि प्राचीन संस्कृति की पहचान किससे होती है। ये भी प्रश्न जो है 2018 के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया धर्मों से या फिर संस्कारों से या फिर कर्मों से या फिर धन से। तो फ्रेंड प्राचीन संस्कृति की जो पहचान होती है ना किससे होती है, वही आपको बताना है। तो संस्कारों से होती है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा क्या कराए कि यहाँ पे काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न जो है इस बार पूछा जा चुका है 2022 के एग्जाम में इस बार, और ये 19 के कंपार्टमेंटल में पूछा गया था और 18 के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था। तो जन्म पूर्व, जन्म पूर्व कितने संस्कार होते हैं, यानी कि जन्म से पहले कितने संस्कार है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका सात या फिर पाँच या फिर तीन या फिर आठ। तो फ्रेंड जन्म पूर्व जो है ना तीन संस्कार होते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए दोस्तों। जन्म पूर्व कितने संस्कार होते हैं? तीन संस्कार होते हैं। और एक प्रश्न ये पूछे जा सकते हैं जो शैशव संस्कार होते हैं ना, शैशीय, तो ये शैशव संस्कार कितने होते हैं? तो शैशव संस्कार छह होते हैं, इसे आपको याद होना चाहिए। देखते हैं यहाँ पे सत्ताईस नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्या कराए कि यहाँ पे आपको बताना है कि मनुष्य गृहस्थ जीवन में कब प्रवेश करता है। देख रहे हैं ये भी प्रश्न जो है ऑडियंस के कंपार्टमेंटल 2022 के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। तो फ्रेंड यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका विवाह संस्कार के पूर्व या फिर उपनयन संस्कार के बाद या फिर छोर कर्म के बाद या फिर विवाह संस्कार के साथ ही। तो फ्रेंड जो मनुष्य गृहस्थ जीवन में कब प्रवेश करता है तो विवाह संस्कार के साथ ही प्रवेश करता है, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न को देखिएगा जो कि बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पे आपको बताना है कि अपनी उन्नति चाहने वाले को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए। तो फ्रेंड यहाँ पे यहाँ पे देखिएगा 2020 के फर्स्ट यहाँ पे सेकंड सीटिंग में पूछा गया था और 2021 के फर्स्ट सीटिंग में पूछा गया था। तो यहाँ पे आपको बताना है कि अपनी उन्नति चाहने वाले को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है सात या फिर छः या फिर पाँच और ऑप्शन डी है आठ। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं अपनी उन्नति चाहने वालों को कितने दोषों को त्याग देना चाहिए। तो तीन देश मतलब जो है ना छह छह दोषों को त्याग देना चाहिए। कितने? छह। यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना दोस्तों बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इस बार पूछा जा चुका है 2022 के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था, 2020 के सेकंड सीटिंग में पूछा गया था, इस बार भी पूछे जा सकते हैं। तो फ्रेंड प्रश्न ये रहा है कि रूप की रक्षा किससे होती है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया सत्य से या फिर योग से या फिर मिर्जिया से या फिर वृत्ति से। तो फ्रेंड है जो रूप की रक्षा होती है ना सत्य से होती है। यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ये भी प्रश्न जो है दोस्तों बाईस में पूछा गया था और दो हज़ार बीस के सेकंड सेटिंग में पूछा गया था। तो फ्रेंड प्रश्न एक रहा है कि नीति श्लोक का पाठ किस ग्रंथ से संकलित है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है विदुर नीति से या फिर शुक्र नीति से या फिर नीति श्लोक से या फिर चाणक्य नीति दर्पण से। तो फ्रेंड आपको बता देते हैं ये जो नीति श्लोक का पाठ है ना किस ग्रंथ से संकलित है, तो विदुर नीति ग्रंथ से संकलित है दोस्तों, इसे आपको याद होना चाहिए। यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम जो है ना फाइनली क्लास टेन के संस्कृत का प्रथम मॉडल पे सॉरी प्रथम Question Bank को देख चुके हैं, यानी कि प्रीवियस ईयर में 2011 से लेकर 2011 से लेकर 2022 तक जितने भी प्रश्न पूछा गया था ना, तो पहला पार्ट में यहाँ पे हम लोग सम्मिलित करने का कोशिश किए हैं। इसी तरह यहाँ पे काफ़ी सारे पार्ट आएंगे जो पूरे क्वेश्चन बैंक को समाप्त करेंगे। तो आप जो है ना हमारे साथ बने रहिए, ठीक है, हम आपके साथ हमेशा हैं दोस्तों। और जो भी विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप में अब तक नहीं जुड़े तो सिंपली मेरा व्हाट्सएप नंबर को सेव कीजिए। ये मेरा व्हाट्सएप नंबर है six two zero six zero seven six five six nine, ठीक है, इस नंबर को सेव कीजिए। आप बोलिए कि सर हमें व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दीजिए, तो आपको जो है ना व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ दिया जाएगा। और दोस्तों आप जो है ना रेगुलर पढ़ाई कीजिए, दिल से पढ़ाई कीजिए, ठीक है। समय काफ़ी कम है तो यहाँ पे हम कोशिश करते हैं कि यहाँ पे डेली जो है ना तीन से चार क्लासेस होगी दिन में, ठीक है। और यहाँ पे जो है ना हम आपको फ्री में नोट्स भी देने वाले हैं, तो व्हाट्सएप ग्रुप में जल्दी से जुड़ जाइए दोस्तों अगर जिसको भी नोट्स लेना है, ठीक है। और इनके साथ साथ एच डब्ल्यू क्वेश्चन का आंसर क्या लगता है, इसका जवाब आपको इसी वीडियो में जल्दी से जाके कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता देना है। और दोस्तों ये भी साथ में आपको बताना है कि तीस परसेंट आपका मतलब कैसा रहा, यानी कि तीस परसेंट में से आप कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर दे पाए, इसका भी जवाब आपको इसी वीडियो में कमेंट करके बता देना है। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि वो भी बोर्ड एग्जाम की तैयारी काफ़ी अच्छी तरीके से कर सके। और दोस्तों जो भी विद्यार्थी वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और जो भी विद्यार्थी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों जल्दी से फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलती है यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में। आज के लिए इतना है दोस्तों, thank you. जो भी विद्यार्थी टेस्ट नहीं दिया आज का ना तो जल्दी से वेबसाइट पे जो ना टेस्ट चल रहा है तो जल्दी से जाके टेस्ट को दे दीजिए। जिसको भी टेस्ट देने नहीं आता है ना तो मेरा नंबर सेव कीजिए, आप बोलिए कि सर हमें टेस्ट देने नहीं आता है तो आपको जो ना टेस्ट देने के लिए बता दिया जाएगा। तो फ्रेंड फिर मिलते हैं यहाँ पे नेक्स्ट क्लास में, thank you. जब तक आप अपना पढ़ाई कंटिन्यू रखिए, डेली अच्छी तरह से पढ़ाई कीजिए।